नमस्कार, JYOTISH TANTRA MANTRA VASTU चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मोर पंख बचाएगा राहु से। अगर आपके जीवन में राहु अशुभ है, राहु आपको कष्ट देगा, दे रहा है, तो मोरपंख का बहुत ही चमत्कारी उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले एक प्रश्न ये है कि कैसे पता लगेगा कि आपको जीवन में जो कष्ट मिल रहे हैं वो राहु की वजह से मिल रहे हैं, ashubh rahu की वजह से मिल रहे हैं। तो पहले इसे समझ लीजिए। राहु अगर ख़राब है कुंडली में तो सबसे पहले ये हमारी मानसिकता को ख़राब करता है। मन में लगातार नेगेटिव फीलिंग्स आती रहती हैं, तरह-तरह के अज्ञात भय सताते हैं और उसके बाद राहु हमें निकृष्ट कार्यों की ओर ले जाता है, जैसे झूठ बोलना, छल फरेब करना, धोखाधड़ी करना। और इसका परिणाम ये होता है कि हमें तरह-तरह के कष्ट प्राप्त होते हैं। राहु मानसिकता को विकृत कर देता है, सोच को निगेटिव कर देता है और हमें ऐसा लगने लगता है कि हम जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते। ashubh rahu के प्रभाव से जीवन में लगातार अप डाउन्स होते रहते हैं, मन लगातार अशांत रहता है, हमेशा एक अनजाना सा भय, डिप्रेशन बना रहता है, हमेशा भ्रम के शिकार होते रहते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको लगातार धोखा मिल रहा है, सरकार से जुड़े कार्यों में असफलता मिल रहे हैं, तो ये सब खराब राहु के लक्षण होते हैं। राहु अगर ख़राब है तो आपके घर में कबाड़ जमा होना लगे, लगेगा, इलेक्ट्रॉनिक सामान जल्द जल्द खराब हो जाएंगे। और साथ ही साथ राहु हमेशा जीवन में अनिश्चित घटनाएं देता रहता है, हमें कुछ पता ही नहीं होता और अचानक से कोई अप्रिय घटना घट जाती है। लाइफ का कोई पैटर्न सेट नहीं हो पाता। तो अगर आपके सामने ये सब समस्याएं आ रही हैं तो इसका मतलब है कि आपकी कुंडली में राहु खराब है। तो खराब राहु से बचने का एक बहुत अच्छा और आसान उपाय बता रहा हूं आपको। मोरपंख ले आइए बाजार से, एक मोरपंख घर के मेन डोर पर लगा दीजिए और बाकी मोरपंख हर कमरे में लगा दीजिए, ड्राइंग रूम में, स्टडी रूम में, बेडरूम में, और तकिए के नीचे एक मोरपंख रखिए। इसके बाद जहां पर आप कार्य करते हैं अपने कार्यस्थल में भी मोरपंख लगा दीजिए। जब आप घर से बाहर निकलें तो अपने बैग में एक मोरपंख रख करके तब बाहर निकलिए।
ज्योतिष शास्त्र में राहु को सर्प का प्रतीक माना जाता है और मोर सर्प को खा जाता है। तो इस तरह से मोरपंख को देख करके राहु भयभीत हो जाता है और जहाँ पर मोरपंख होता है वहाँ पर राहु आने की हिम्मत नहीं कर पाता। तो ये बहुत आसान सा उपाय है राहु से बचने का। मोरपंख का प्रयोग कीजिए। अगर आप राहु से परेशान हैं, पीड़ित हैं, तो आज से ही मोरपंख का ये उपाय करना शुरू कीजिए। देखिए आपको दो तीन दिन में ही इसके लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। मानसिकता आपकी बदल जाएगी, सोच सकारात्मक हो जाएगी, कार्यों में सफलता मिलने लगेगी, धन का आगमन होने लगेगा। तो ये प्रयोग कीजिए और इसके अच्छे रिजल्ट्स जब आपको मिलें तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि आपके साथी, आपके मित्र भी इस उपाय का लाभ उठा सकें। नमस्कार।